हाय एवरीवन, आप सभी के स्वागत है एक और अनदर न्यू वीडियो में न्यू एक जानकारी के साथ। तो आपका एक पीएफ अकाउंट नंबर है या पीएफ होल्डर में आपके नाम है। तो आज की इस वीडियो आप सभी पीएफ मेंबर्स के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो है। इस वीडियो में हम बात करेंगे कि आप में से काफ़ी पीएफ मेंबर्स का ये प्रॉब्लम है कि आप
Your previous claim is already pending, please track claim status. तो इसका क्या मतलब है और इस प्रॉब्लम का क्या सॉल्यूशन है, इस वीडियो में आपको डिटेल्स में जानकारी मिलेगा।
जानकारी पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर दीजिए। आगे भी आप हेल्पफुल नॉलेजेबल वीडियो पाना चाहते हैं, चैनल में पहली बार विजिट कर रहे हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए कि आगे भी आपको हेल्पफुल नॉलेजेबल वीडियो मिलते रहे। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं।
इस वीडियो को कंप्लीट देखने के बाद इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन भी मिलेगा, इस नोटिफिकेशन का क्या मतलब है आपको इस वीडियो में डिटेल में जानकारी मिलेगा। आपको ईपीएफ की ऑफिशियल पोर्टल पर आ जाना है। आने के बाद आपको UAN number, password and captcha enter करके आपको साइन इन कर लेना है। साइन इन पर क्लिक करते हैं नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। आपकी आधार लिंक मोबाइल नंबर पर एक सिक्स डिजिट का ओटीपी सेंड हुआ है, उस ओटीपी को यहाँ पर इंटर करेंगे और इस कैप्चा को देखने के बाद सेम टू सेम यहाँ पर इंटर करेंगे, या सबमिट बटन पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट थोड़ा लोडिंग होगा। लोडिंग होने के बाद यहाँ पर, यहाँ पर आपका जो पीएफ अकाउंट है यहाँ पर लॉगिन हो चुका है। होने के बाद आपको जो प्रॉब्लम आ रहा है, प्रॉब्लम को देखने के लिए आपको यहाँ पर क्लिक करना है ऑनलाइन सर्विस पर। नेक्स्ट यहाँ पर claim form thirty one, nineteen, ten C and ten D पर क्लिक करेंगे। पीएफ अकाउंट के साथ जो बैंक अकाउंट नंबर लिंक है सेम बैंक अकाउंट नंबर को यहाँ पर इंटर करेंगे। नेक्स्ट वेरीफाई बटन पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट यहाँ पर टर्म्स एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करेंगे। Next proceed for online claim पर क्लिक करेंगे। नेक्स्ट इंटरफेस कुछ इस तरीके से ओपन हो जाएगा। यहाँ पर आप देख सकते हैं please choice claim form type, PF withdrawal, PF advance, pension withdrawal. यहाँ पर आपको जो भी अप्लाई करना है यहाँ पर आपको सिलेक्ट कर लेना है। इसके लिए आपको I want to apply for यहाँ पर सिलेक्ट क्लेम ऑप्शन पर क्लिक करना है। आपने अगर अपना पीएफ अकाउंट में Exit date अपडेट कर रखा है तो यहाँ पर आपको तीनों ऑप्शन ओपन हो जाएगा, PF advance form, form number 19 और फॉर्म नंबर टेन सी। तो यहाँ पर इनका जो है Exit date अपडेट नहीं है, इनका जो है फॉर्म नंबर 31 ही सिलेक्ट करना है। सिलेक्ट करने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पर आपको एक नोटिफिकेशन देखने को मिल रहा है रेड कलर में। यहाँ पर आप देख सकते हैं your previous claim is already pending, please track claim status. तो इसका मतलब यह है कि your previous claim is already pending, यानी आपने पहले से ही आप पीएफ बैलेंस विड्रॉल करने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट कर रखे हो या तो आपका जो क्लेम है अभी भी पेंडिंग में है। प्लीज ट्रैक Claim Status, आपका जो क्लेम है आप क्लेम को ट्रैक करने के लिए, स्टेटस को चेक करने के लिए क्लिक मी, यहाँ पर जैसे आप क्लिक करोगे तो यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा कि आपका जो क्लेम है पेंडिंग में है। तो यहाँ पर क्लिक करते हैं। क्लिक करने के बाद आपको कुछ सेकंड वेट कर लेना है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं आपका जो क्लेम है यहाँ पर आपको स्टेटस शो कर रहा है। यहाँ पर आप देख सकते हैं Online service track claim status, और यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है ऑनलाइन क्लेम स्टेटस, ठीक है। तो यहाँ पर सिलेक्ट डाउन करते हैं, यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा ट्रैकिंग आईडी, और यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा फॉर्म टाइप, और यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा सबमिट एट पोर्टल, यानी कब आपने अपना पीएफ बैलेंस को विड्रॉल करने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट किया हो, तो यहाँ पर आपको डेट देखने को मिल जाएगा, जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएगा क्लेम स्टेटस, तो यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है सेंड टू फील्ड ऑफिस, यानी फील्ड ऑफिस में आपका रिक्वेस्ट कब सबमिट हुआ है या फील्ड ऑफिस पर कब आपका रिक्वेस्ट पहुंचा है, यहाँ पर आपको डेट और टाइमिंग देखने को मिल जाएगा। और यहाँ पर आपको करंट स्टेटस में आपको देखने को मिलेगा अंडर प्रोसेस, जैसे कि यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है अंडर प्रोसेस। यहाँ पर आपको एक ऑप्शन देखने को मिल रहा है व्यू पीडीएफ, जैसे ही यहाँ पर आप क्लिक करोगे इस आइकॉन पर तो यहाँ पर आपको एक पीडीएफ डाउनलोड हो जाएगा आपकी फ़ोन पर। पीएफ मेंबर का details, bank account details, address, आपने कौन सा पारा सिलेक्ट किया है और आपने कितना पैसा विड्रॉल करने के लिए रिक्वेस्ट सबमिट किया हो, सारे डिटेल्स आपको देखने को मिल जाएगा। तो इनका जो रिक्वेस्ट है अभी भी अंडर प्रोसेस में है, इसीलिए आपको ये प्रॉब्लम देखने को मिल रहा है। जैसे ही आप पीएफ बैलेंस विड्रॉल करने के लिए दोबारा रिक्वेस्ट सबमिट करने जा रहे हो, आपका रिक्वेस्ट उस टाइम सबमिट होगा, क्लेम जैसे आपका सेटल हो जाएगा, यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा है अंडर प्रोसेस। आपका क्लेम जब सेटल हो जाएगा, सेटल होने के बाद आपका बैंक अकाउंट में पीएफ बैलेंस क्रेडिट हो जाएगा, उसके बाद आप दोबारा से अप्लाई कर सकते हैं पीएफ बैलेंस विड्रॉल करने के लिए। आई होप आपको डिटेल्स में जानकारी मिल गया है।
जानकारी पसंद आए वीडियो को लाइक कर दीजिए। फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में न्यू अपडेट के साथ। तब तक अपना ख्याल रखना, सुरक्षित रहना। तब तक के लिए बाय बाय।